Taxheal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBIR SINGH आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। इस GST news में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यदि आप पिछले साल के अंदर यदि आपको कोई GST के अंतर्गत Reverse Charge Mechanism के अंतर्गत GST पे करना था लेकिन आप उसे नेक्स्ट ईयर में पे करते हैं तो आप उसका Input Tax Credit कब क्लेम कर सकते हैं। यदि मुझे पिछले साल यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2017-18 में GST Reverse Charge Mechanism के अंदर पे करना था लेकिन मैं अगले साल इसे पे करता हूं यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में, तो मैं उसका Input Tax Credit कब क्लेम कर सकता हूं। GST एक्ट के अंतर्गत सेक्शन 9 दिया गया है जहां पे के सब सेक्शन 3 यह कहता है कि यदि आप स्पेसिफाइड कैटेगरी की गुड्स या फिर सर्विस लेते हैं तो उस केस में GST Reverse Charge Mechanism के अंतर्गत रिसिपिएंट को जमा कराना होगा। यानी कि जो गुड्स या फिर सर्विस Notification में स्पेसिफाई की गई हैं उनके ऊपर GST सप्लायर पे नहीं करेगा, बल्कि वह व्यक्ति जो कि इन गुड्स या सर्विस को ले रहा है वह व्यक्ति पे करेगा। इसी प्रकार इस सब सेक्शन 4 दिया गया है जो कि यह कहता है कि यदि कोई व्यक्ति उस व्यक्ति से कोई गुड्स या फिर सर्विस लेता है जो कि GST एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड नहीं है तो उस केस में भी रेसिपिएंट को रिवर्स चार्ज बेसिस पर GST पे करना होता है। लेकिन अभी सरकार ने जो प्रोविज़न है सेक्शन 9 सब सेक्शन 4 की वो सस्पेंड की हुई है। यदि आप सेक्शन 31 को देखते हैं CGST Act 2017, तो वहाँ पे सब सेक्शन 3 के नीचे क्लोज एफ दिया गया है जो कि यह कहता है कि यदि आप Reverse Charge Mechanism के अंदर कोई गुड्स या फिर सर्विस को लेते हैं तो उस केस में जो व्यक्ति यह गुड्स या फिर सर्विस ले रहा है उसे अपने आप एक इनवॉइस इशू करनी होगी। यदि आप रूल 36 को देखते हैं CGST rule 2017, तो वहाँ पे रूल 36 सब रूल 1 के नीचे जो है क्लोज बी दिया गया है जो कि यह कहता है कि जो व्यक्ति section 31 sub section 3 clause F के अंदर इनवॉइस इशू करेगा वह उसका Input Tax Credit तभी क्लेम कर सकता है जब वह उस इनवॉइस के अंदर जो टैक्स मेंशन किया गया है उसकी पेमेंट कर देता है। इस प्रकार यदि किसी व्यक्ति को Reverse Charge Mechanism के अंदर GST पे करना था तो उसकी पेमेंट करने के बाद ही वह उसका Input Tax Credit क्लेम कर सकता है। इस प्रकार यदि किसी व्यक्ति ने फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में GST Reverse Charge Mechanism के अंदर पे किया है और वो फाइनेंशियल ईयर 2017-18 से बिलोंग करता है तो वह उसका क्रेडिट पिछले साल में नहीं ले सकता है, बल्कि जब वह पेमेंट कर देगा उसके बाद ही वह उसका Input Tax Credit क्लेम कर सकता है।
GST पर नई बुक्स मार्केट में आ गई हैं। इन बुक्स को रेफ़र करने के लिए लिंक इस GST News की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप GST के कंसेप्ट्स को समझना चाहते हैं या फिर GST के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy पर जाकर मेरी प्रोफाइल में वीडियोस को चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक है GST News की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया है। और आप Unacademy की Learner app को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक GST, Tax और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप taxheal की मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की GST की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। यदि आप GST से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स अपनी ईमेल आईडी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस GST News की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप हमारे प्रीवियस GST News को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफ़र कर सकते हैं।